राजस्तान सरकार शिक्षा विभाग को लेकर नई गाइडलाइन जारी कर चुकी है इस नियम के तहट अब प्राइविट स्कूलों में बढ़ती फीस और पेरेंट्स को हो रही समस्याओं से राहत मिलेगी शिक्षा विभाग ने 10 सूतरी गाइडलाइन जारी की है साथ ही कहा है कि इसका पालन नहीं करने पर निजी स्कूलों के खिलाफ भी कारिवाई की जाएगी सरकार द्वारा गाइडलाइन के अनुसार प्राइविट स्कूलों से यूनिफॉर्म किताबें खरीदना जरूरी नहीं है इस गाइडलाइन का शत्र प्रतिशत पालन करवाना भी शिक्षा विभाग के अधिकारियों के जिम्मेदारी रहेगी शिक्षा विभाग द्वारा जारी गाइडलाइन के बदाविक प्रदेश के स्कूलों में पेरेंट्स टीचर्स मीटिंग का आयोजन किया जाए स्कूल इस तरी फीस कमेटी का भी गठन हो साथी कमेटी के सदस्यों का नाम पता और उनके मोबाईल नंबर PSP पोर्टल पर अपडेट हो स्कूल की फीस कमेटी द्वारा तै करके PSP पोर्टल पर सालाना और मासिक दर में PDF बनाकर अपडेट करना अनिवारे है स्कूल की फीस कमेटी द्वारा अनुमोदित फीस के अलावा किसी भी अतरिक्त शुल्क को वसूलना फीस एक्ट के खिलाफ होगा स्कूल प्रशासन द्वारा फीस के नाम पर की गई वसूली नहीं की जा सकेगी स्कूल अस्तरी फीस कमेटी द्वारा फीस निधारित की जाएगी जो तीन शाक्षणिक सत्रों के लिए होगी सभी प्राइवेट स्कूल जहां माध्यमिक शिक्षा बोर्ड राजस्थान, CBSE, CISCE, CIEE जैसे मानिता प्राप्त हैं उनको नियमों और उपनियमों का पालन करते हुए शाक्षणिक सत्र के लिए किताबों का चयन करना होगा साथ ही शाक्षनरिक सत्र शुरू करने के एक महीने पहले ही स्कूल के नोटिस बोर्ड और वेबसाइट पर किताब सहित सभी जानकारी अप्रोड करना आनिवारे होगा ताकि पेरिंट्स उन्हें किसी भी बाजार से खरीद सकें